Hello students, welcome to our channel LearningNotebook. आज इस वीडियो में हम class2 English Grammar का टॉपिक Doing Words करेंगे। Doing Words को हम Action Words और Verbs भी कहते हैं। स्टूडेंट्स, इस चैप्टर को हम बहुत ही अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अगर आप class2 English Grammar का कोई और चैप्टर समझना चाहते हैं तो हमारे LearningNotebook चैनल पर जरूर जाएं। वहां हमने English Grammar का पूरा सिलेबस Covered करा हुआ है। तो आइए देखते हैं आज इस वीडियो में हम कौन-कौन से टॉपिक्स Covered कर रहे हैं। सबसे पहले we will learn what are Doing Words और Action Words. फिर उसके ऊपर हम करेंगे एक प्रैक्टिस Exercise. उससे नेक्स्ट टॉपिक अपना होगा कि Doing Words के साथ कब एस और कब ES लगता है। Then we will learn about usage of is, am and are. Then our next topic will be ing form of Doing Words. और एंड में स्टूडेंट्स मैं आपके साथ करूंगी एक और practice Exercise. So let's start and first understand what are Doing Words, जिन्हें हम Action Words और Verbs भी कहते हैं। Doing Words tell us what persons, animals और things do. तो Doing Words हमें क्या बताते हैं? वो बताते हैं कि कोई आदमी, एनिमल या चीज क्या करती है, उनके एक्शंस बताते हैं Doing Words. जैसे कि डॉग्स बार्क। अब ये जो बार्क है ये एक Doing Word है। ये बताता है कि डॉग क्या करता है, वो बार्क करता है, उसका एक्शन है बार्किंग। स्टार्स ट्विंकल। अब ये जो ट्विंकल है ये एक Doing Word है, ये बता रहा है कि स्टार्स क्या करते हैं, उनका एक्शन बता रहा है ट्विंकल। बर्ड्स फ्लाई, तो यहाँ पे फ्लाई क्या हुआ, Doing Word हुआ। इसी तरह से और एग्जाम्पल्स देखते हैं। चिल्ड्रन प्ले, बच्चे क्या कर रहे हैं, खेल रहे हैं, बच्चे खेलते हैं, तो प्ले क्या हुआ, वो एक Doing Word हुआ। लायंस रोर, रोर क्या हुआ, Doing Word. Then we have teachers teach, जो टीचर्स होती है उनका एक्शन होता है पढ़ाना, तो टीच जो हुआ वो एक Doing Word है। तो इन सभी हम, इन सब में हमने देखा कि bark, twinkle, fly, play, roar, teach, ये सब क्या है, ये सब है Doing Words.
Let's see more examples. Aeroplanes fly in the sky, यानी एरोप्लेन्स स्काई में उड़ते हैं, फ्लाई करते हैं। तो यहाँ पे डूइंग वर्ड कौन सा है? कौन सा ऐसा वर्ड है जिससे एरोप्लेन्स का एक्शन पता चल रहा है? यस, फ्लाई यानी उड़ना। तो फ्लाई क्या हुआ? वो डूइंग वर्ड हुआ। इसी तरह से हेंस ले एग्स, हेंस जो होती हैं वो एग्स देती हैं। तो ले क्या है? ले हुआ डूइंग वर्ड। एक्शन पता चल रहा है हमें इस वर्ड से, तो इसलिए इसको कहते हैं डूइंग वर्ड या एक्शन वर्ड्स भी कहते हैं। Phone is ringing, phone बज रहा है। तो ये जो रिंगिंग है ये हमें एक्शन बता रहा है, तो इसलिए ये हुआ doing word. The children are studying, बच्चे पढ़ रहे हैं। तो पढ़ना यानी studying, it is a doing word. The mother is cooking food, mummy food बना रही है, तो जो कुकिंग है वो हुआ doing word. The boy is sleeping, जो बॉय है वो सो रहा है, लड़का सो रहा है, तो जो सोने का एक्शन हुआ वो है doing word. So sleeping is a doing word here. We wear woollen clothes in winter, तो यहाँ कह रहे हैं कि हम विंटर्स में वूलन क्लोथ्स पहनते हैं। अब यहाँ पे कौन सा एक्शन हो रहा है? पहनने का, कपड़े पहनने का एक्शन हो रहा है, तो वियर हो गया doing word. Next one is the children are playing in the park, जो बच्चे हैं वो पार्क में खेल रहे हैं, तो एक्शन हो रहा है खेलने का, तो प्लेइंग क्या हुआ? प्लेइंग हुआ डूइंग वर्ड। तो ठीक है स्टूडेंट्स, ये हमने देखा कि अगर सेंटेंसेस हो तो उसमें हम डूइंग वर्ड्स को कैसे आइडेंटिफाई करें। जो एक्शन हो रहा है और जो वर्ड उस एक्शन को डिनोट कर रहा है वो होता है doing word. So now let's do some practice exercise. Question is put the right doing word in each sentence. तो यहाँ पे हमें कुछ सेंटेंसेस गिवन है और ये डूइंग वर्ड्स गिवन है, हमें इन्हें सेंटेंस में अकॉर्डिंगली लिखना है। Let's see the sentences. First one is the moon dash at night, यानी मून क्या करता है नाइट में। अब वो एक्शन डूइंग वर्ड देखिए क्या करता है मून, इधर देखिए पढ़िए इनको, हाँ शाइन करता है। The moon shines at night.
Next sentence is the baby dash milk. Baby dash milk. तो मिल्क के साथ बेबी क्या करता है? उसे पीता है। तो एक्शन क्या होगा? Drinks. The baby drinks milk, right. Next sentence देखते हैं। अ बेकर डैश ब्रेड। तो जो बेकर है वो ब्रेड के साथ क्या करता है? वो उसको बेक करता है। तो इधर हमें डूइंग वर्ड गिवन है bakes. A baker bakes bread. तो इस तरह से हमने सेंटेंसेस को पढ़ना है और हमने एक्शन वर्ड यानी डूइंग वर्ड यूज करना है। जो हमें ये गिवन है सारे, उनमें से एक चूज करना है। Next sentence, we dash to school by bus. हम स्कूल कैसे जा रहे हैं? बाय बस जा रहे हैं। पर क्या जा रहे हैं, यानी जाने का एक्शन होगा इधर। We go to school by bus. Next sentence, the cow dash grass. तो काउ क्या खाती है? वो ग्रास खाती है। तो यहाँ खाने का एक्शन होगा। The cow eats grass. The lion dash in a den. तो लायन डेन में क्या करता है? वो रहता है। तो इधर डूइंग वर्ड होगा lives. Next, Myra dash chocolates. अब देखिए ये जितने अब लेफ्ट ओवर हमारे ये डूइंग वर्ड है, इनमें से कौन सा इधर आएगा? Myra loves chocolates, right. Next sentence, father dash the newspaper. Father newspaper को क्या करते हैं? वो पढ़ते हैं। तो पढ़ने का एक्शन हुआ reads. Father reads the newspaper. Now we are left with only two doing words. दो डूइंग वर्ड्स हैं जो बस रह गए हैं हमारे, गिव्स और मेंड्स। ठीक है, तो नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। द कॉबलर डैश शूज। जो कॉबलर यानी मोची होता है वो शूज को क्या करता है? उनको ठीक करता है, यानी उनको मेंड करता है। तो इधर हम लिखेंगे the cobbler mends shoes. The last one is the sun dash us light. Sun हमें लाइट देता है, तो इधर डूइंग वर्ड आएगा गिव्स। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस तरह से हमें डूइंग वर्ड्स गिवन होते हैं और हमें उन्हें फिल करना होता है सेंटेंसेस।
Next question is circle the doing word in each sentence. तो यहाँ हमें सेंटेंसेस गिवन है, उनमें हमें Doing Words आइडेंटिफाई करने हैं और उन्हें सर्कल करना है। तो पहला सेंटेंस पढ़ते हैं, Gopal sweeps the floor in the morning. यानी गोपाल यहाँ कौन सा एक्शन कर रहा है? वो फ्लोर को स्वीप करने का, उसे साफ करने का एक्शन कर रहा है। तो जो स्वीप्स होगा वो है Doing Word, उसको हम सर्कल कर लेते हैं। A chemist sells medicines. जो केमिस्ट होता है वो मेडिसिन्स बेचता है, तो सेल करने का इधर ये एक्शन हो रहा है, यानी ये Doing Word है। Hardik hits the ball very hard. Hardik ball को बहुत तेज मारता है, तो जो हिट करने का एक्शन है वो है Doing Word, तो हम उसको सर्कल कर लेंगे। She sings sweet songs. वो मीठे गाने गाती है, अच्छा गाना गाती है, इसका मतलब है। तो सिंगिंग का जो एक्शन हो रहा है वो है Doing Word, so we will circle sings here. We cut vegetables with a knife. हम नाइफ से वेजिटेबल्स काटते हैं, तो इधर काटने का काम हो रहा है, तो कट होगा Doing Word. Boats sail on water. Boats पानी पे चलती हैं, यानी सेल करती हैं, तो सेलिंग का एक्शन हो रहा है, तो वो है Doing Word. Amit brushes his teeth every day. यहाँ पे किस चीज का काम हो रहा है अब? टीथ को ब्रश करने का। अमित अपने टीथ रोज ब्रश करता है, ब्रशेस क्या हुआ? Doing Word. Peter goes to school by bus. Peter school by bus यानी बस से स्कूल जाता है, तो जाने की बात हो रही है, वो काम हो रहा है एक, तो गोज हो गया Doing Word. तो स्टूडेंट्स ये हमने सीख लिया कि Doing Words को हम कैसे पहचानेंगे, उन्हें कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, राइट। अब नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा, उसमें हम ब-, सीखेंगे कि Doing Words कई बार चेंज भी हो जाते हैं। जो गिवन Doing Word होता है उसे, उसकी फॉर्म चेंज हो जाती है। तो इससे रिलेटेड है हमारा ये next topic, Doing Words change. अगर हमें सेंटेंस में गिवन है आई, वी, यू, दे, या सेंटेंस में दो या दो से ज्यादा लोगों की बात हो रही है, तो हम कैसे Doing Word यूज करेंगे वो देखते हैं।
हम बोलेंगे आई रन, मैं भागता हूँ। यू रन, तुम भागते हो। दे रन, वो भागते हैं। वी रन, हम भागते हैं। या अब दो लोगों के नाम गिवन है, जैसे मायरा एंड टीना रन, यानी मायरा और टीना भागती हैं। तो इन सभी के साथ हमने यूज किया रन, ठीक है। आई, वी, यू, दे या दो या दो से ज्यादा लोगों की बात हो रही है तो हमने यूज किया रन। पर अगर स्टूडेंट्स हमें हमारा जो सेंटेंस है वो अगर स्टार्ट हो रहा है ही, शी, इट या किसी एक पर्सन के नाम से, तो हम क्या यूज करेंगे, कौन सा डूइंग वर्ड कैसे यूज करेंगे? जैसे कि ही रन्स। अब देखिए हमने इधर रन्स लिखा है, ठीक है, वो दौड़ता है, एक पर्सन की बात हो रही है। शी रन्स, वो दौड़ती है। यहाँ भी हमने रन के आगे एस लगा दिया है क्योंकि एक लड़की की बात हो रही है, ठीक है। इट रन्स, वो दौड़ता है। अब इट यहाँ पे हम किसी एनिमल के लिए भी यूज कर सकते हैं, right. It runs. The rabbit runs, rabbit दौड़ता है, एक ही रैबिट की बात हो रही है। इसी तरह से अगर एक पर्सन का नाम गिवन है, सिर्फ एक पर्सन की बात हो रही हो, मायरा रन्स, मायरा दौड़ती है। तो अब देखिए जब हम हमने किसी एक पर्सन की बात करी है तो हमने रन के आगे एस लगा दिया है, ठीक है। डूइंग वर्ड जो हमारा रन था उसके आगे हमने एस लगा दिया है। तो इस तरह से डूइंग वर्ड चेंज हो जाते हैं डिपेंडिंग अपॉन कि क्या हम किसी प्लूरल के बारे में बात कर रहे हैं, प्लूरल यानी दो या दो से ज्यादा लोगों के बारे में बात कर रहे हैं या किसी एक पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं, इसके ऊपर डिपेंड करता है कि डूइंग वर्ड क्या बनेगा। अब एक और डूइंग वर्ड देखते हैं हम। Let's take a doing word, let's say go, ठीक है। आई के साथ हम क्या यूज करेंगे, गो, मैं जाता हूं। यू के साथ गो, तुम जाते हो। दे के साथ भी गो, वो जाते हैं। वी गो यानी हम जाते हैं। अब अगर मेरे को दो लोगों के नाम गिवन है, मायरा एंड टीना गो, मायरा और टीना जाती हैं, तो मैंने गो ही यूज किया इधर। पर अगर अब मैं सिंगुलर लोगों की बात करूं, यानी किसी एक लोग की बात करूं, चाहे उसके लिए मैं ही यूज करूं, she use करूं, इट या किसी का नाम, तो उनके साथ गो का क्या बन जाएगा, गो के बाद हम लगा देंगे ई एस, गोज।
Now our next topic is use of is, am, are.
He goes, वो जाता है। She goes, वो जाती है। It goes, वो जाता है। अब अगर कोई सिंगल पर्सन का नाम गिवन है, जैसे कि एनिमल के बारे में आ गया ये नेक्स्ट सेंटेंस, तो द रैबिट गोज, रैबिट जाता है। अब अगर किसी का नाम गिवन है जैसे कि मायरा, तो हम लिखेंगे मायरा गोज। तो देखिए कैसे डूइंग वर्ड चेंज हो जाता है डिपेंडिंग अपॉन कि सेंटेंस किससे स्टार्ट हो रहा है। अगर आई, वी, यू, दे या किसी प्लूरल लोगों के साथ हमें सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है तो हमारा जो डूइंग वर्ड बनता है वो होगा गो। पर यही अगर हमारा किसी सिंगुलर पर्सन के साथ स्टार्ट होता है सेंटेंस, वो ही, she, it या किसी का नाम गिवन हो, एक ही पर्सन का, एक ही एनिमल का, तो वो हो जाता है गोस। ठीक है, तो कुछ डूइंग वर्ड्स के साथ एस जुड़ता है, कुछ डूइंग वर्ड्स के साथ ई एस जुड़ता है। Now let's see some more doing words जो चेंज होते हैं। कैसे चेंज होते हैं वो मैंने आपको सिखा दिया है। सिंगुलर, अगर सिंगुलर गिवन है हमें, ही, she, it या किसी सिंगल पर्सन एनिमल कोई गिवन है, जब क्या होगा और उसका प्लूरल क्या बनेगा जब एक से ज्यादा होंगे। स्टार शाइन्स, एक स्टार की बात हो रही है, सितारा चमकता है। अब अगर इसे मैं स्टार्स कर दूं, प्लूरल बना दूं, तो शाइन्स का क्या बन जाएगा? शाइन्स का बन जाएगा शाइन, सितारे चमकते हैं। ठीक है, तो एस हट जाएगा जब मैं प्लूरल बनाऊंगी। गर्ल स्टैंड्स, एक गर्ल की बात हो रही है कि वो खड़ी होती है। ठीक है, पर अगर मैं इसको गर्ल्स बना दूं तो स्टैंड से एस हट जाएगा, डूइंग वर्ड बन जाएगा स्टैंड, लड़कियां खड़ी होती हैं। फ्लावर ब्लूम्स, एक फ्लावर की बात हो रही है कि फूल खिलता है, पर अगर मैं फ्लावर्स लिख दूं तो वो बनेगा ब्लूम, फूल खिलते हैं। रिवर फ्लोज, सिंगुलर रिवर की, एक ही रिवर की बात हो रही है कि रिवर बहती है, पर अगर मैं रिवर्स लिख दूं तो जो डूइंग वर्ड होगा वो बनेगा फ्लो, रिवर्स बहती हैं। नेक्स्ट है हार्दिक हिट्स, हार्दिक मारता है। अब हिट्स यहाँ पे डूइंग वर्ड है। अब अगर मैं इसको प्लूरल बना दूं, दो लोगों के नाम लिख दूं, रोहित एंड हार्दिक हिट, रोहित और हार्दिक मारते हैं, तो जो डूइंग वर्ड था वो चेंज हो गया, उसमें से एस हट गया जब हमने प्लूरल बना दिया, दो लोगों की बात करने लगे। तो इस तरह से डूइंग वर्ड्स चेंज होते हैं डिपेंडिंग अपॉन कि हम सिंगुलर की बात कर रहे हैं या प्लूरल।
Let's do a question now. Tick the correct doing word. तो यहाँ पे हमें ये सेंटेंस गिवन है और दो Doing Words गिवन है, तो हमें टिक करना है कि कौन सा करेक्ट Doing Word है। ठीक है, अभी जो मैंने आपको ये सिंगुलर और प्लूरल का कंसेप्ट बताया है, इन, इसी के बेसिस पे हमें ये टिक करना है। तो पहला सेंटेंस है अ स्टार ट्विंकल या ट्विंकल्स एट नाइट। अब सबसे पहले देखिए कि एक ही स्टार की बात हो रही है, ठीक है, तो जब सिंगुलर होता है तो क्या होता है, Doing Word में एस या ई एस लगता है। तो इधर एस वाला ये ट्विंकल्स, ये ठीक है, a star twinkles at night. दूसरा सेंटेंस है स्टार्स ट्विंकल या ट्विंकल्स एट नाइट। अब यहाँ पे प्लूरल यानी एक से ज्यादा स्टार की बात हो रही है, तो उसके लिए Doing Word क्या होगा, twinkle, right. He work और works in this factory. ही है यानी एक, एक पर्सन की बात हो रही है, सिंगुलर की, तो Doing Word के साथ एस या ई एस लगेगा। तो Doing Word है works, right, he works in this factory. Now if it is given they dash in this factory, वो फैक्ट्री में काम करते हैं यानी प्लूरल, एक से ज्यादा पर्सन की बात हो रही है, तो उसके लिए Doing Word होगा वर्क। ठीक है, तो सिंगुलर जो होंगे उनके साथ हम Doing Word में एस या ई एस लगाते हैं, प्लूरल में ऐसा नहीं होता। नेक्स्ट सेंटेंस है दिस गर्ल डांसेस और डांस ऑन द स्टेज। अब इधर देखिए दिस गर्ल यानी एक ही गर्ल की बात हो रही है, तो Doing Word के साथ हम एस लगा देंगे तो हमें मिलेगा dances. This girl dances on the stage. पर अगर मेरे को गिवन है दीज गर्ल्स, दीज गर्ल्स का बच्चों क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि एक से ज्यादा गर्ल की बात हो रही है, तो उसके साथ होएगा dance. These girls dance on the stage. Navya play और प्लेज विद अ डॉल। अब एक किसी गर्ल का नाम गिवन है, एक ही गर्ल है, तो उसके साथ क्या आएगा, Doing Word के साथ एस लगाएँगे तो बनेगा plays. Navya plays with a doll. The children plays और play football in the evening. The children यानी ज्यादा बच्चों की बात हो रही है, एक से ज्यादा बच्चों की, ये प्लूरल है, चाइल्ड का चिल्ड्रन होता है प्लूरल, तो उसके लिए हम क्या यूज करेंगे Doing Word, play. The children play football in the evening. तो इस तरह से स्टूडेंट्स हम करेक्ट Doing Word यूज करते हैं डिपेंडिंग अपॉन कि सिंगुलर गिवन है हमें या प्लूरल गिवन है सेंटेंस में।
Now our next topic is use of is, am, are. तो स्टूडेंट्स IS, AM, ARE इन सभी का बहुत रोल होता है किसी भी सेंटेंस को फ्रेम करने के लिए, तो इनका यूज आना बहुत जरूरी है। सबसे पहले देखते हैं कि इज कहाँ यूज होता है। इज यूज होता है he, she, it, this, that या कोई और सिंगुलर नाउन के साथ। सिंगुलर नाउन यानी जैसे किसी का नाम गिवन है या द बॉय, द गर्ल, कोई एनिमल लिखा हुआ है, या ऐसे कोई भी एक नाउन जो है अगर वो गिवन है तो उसके साथ भी इज लगता है। आइए ये बात मैं आपको एग्जाम्पल से समझाती हूँ। He is playing. अब इधर हमें ही गिवन है, ही के साथ इज लगाएंगे, he is playing. इसी तरह से she is reading, she given है, शी के साथ लगेगा is. It, it is a school, it के साथ भी इज लगेगा। In the same way we will say this is a pencil, this के साथ क्या लगाया हमने? Is. That is a lion, that के साथ भी इज लगाया। ठीक है, ये सब एक चीज की बात कर रहे हैं, एक ही पर्सन की, एक ही चीज की। इसी तरह से अब सिंगुलर नाउन्स के बारे में एग्जांपल्स देती हूँ। मायरा इज डांसिंग। अब मायरा क्या है? एक गर्ल का नाम है, ठीक है, तो वो सिंगुलर है, इसलिए उसके साथ लगा is. The bird is flying, सिर्फ एक बर्ड के बारे में बात हो रही है, इसलिए उसके साथ लगा is. Mumbai is a big city. Mumbai क्या है? एक सिटी है, एक ही सिटी के बारे में बात हो रही है, इसलिए लगा इज। तो स्टूडेंट्स इज हम हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट्स के साथ लगाएंगे, ठीक है, और सिंगुलर सब्जेक्ट्स में यही सब होते हैं, he, she, it, this, that या कोई सिंगुलर नाउन। अब हम सीखेंगे कि एम का यूज कहाँ होता है। एम का यूज तो बहुत ही सिंपल है, ये हमेशा आई के साथ लगता है। अगर हमें सब्जेक्ट आई गिवन है तो हम उसके साथ लगाएंगे am. For example, I am a good girl, ठीक है, आई के साथ am. I am playing.
I am very happy today. I am reading. I am cooking. I am washing. तो देखिए जहां जहां आई है हर जगह हम एम लगाएंगे। तो एम तो बहुत इजी होता है यूज करना जब भी आप अपने बारे में बात करेंगे, I am, I am, ठीक है। नेक्स्ट है आर। आर कहाँ यूज होता है? आर यूज होता है जब भी हम प्लूरल सब्जेक्ट्स की बात कर रहे हैं। उसमें क्या-क्या वर्ड्स होते हैं, जैसे कि you, we, they, these, those या फिर प्लूरल नाउन्स। ये सभी रिप्रेजेंट करते हैं एक से ज्यादा लोगों को, ठीक है। वो अब नाउन्स में भी ऐसे ही होता है, हो सकता है कि भाई दो लोगों के नाम गिवन हो या बॉयज, गर्ल्स या एनिमल्स, ऐसे करके प्लूरल होना चाहिए जब हम इनके साथ यूज करते हैं are. Let's see some examples. You are my friend, तो यू के साथ हम यूज करेंगे आर, ठीक है। We are walking, we के साथ भी are. They are dancing, they के साथ क्या लगाया हमने? आर। These are oranges, ठीक है, दीज के साथ भी आर लगाएंगे। Those are roses, those के साथ भी आर लगाएंगे। ये सब वर्ड्स के साथ तो लगाएंगे हमेशा आर। अब प्लूरल नाउन्स के एग्जांपल्स देती हूँ। Tina and Myra are good friends. अब यहाँ पे दो गर्ल्स के नाम गिवन हैं, इसलिए हमने क्या लगाया? Are. Lion and tiger are wild animals, दो एनिमल्स के बारे में बात करी गई है तो इसलिए लगाया आर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आर हमेशा लगता है प्लूरल सब्जेक्ट्स में। इसी तरह से अगर गिवन है चिल्ड्रन, चिल्ड्रन भी प्लूरल होता है तो उसके साथ भी हम आर लगाएंगे, चिल्ड्रन आर प्लेइंग। तो ये हमने देखा कि कहाँ कहाँ हम IS, AM, ARE को यूज करते हैं। अब इससे related let's do a practice exercise. Question is fill in the blanks with is, am, are. तो हमें ये सेंटेंसेस गिवन है, हमें इनके ब्लैंक्स फिल करने हैं IS, AM, ARE में से कोई एक यूज करके। पहला है वी डैश हैप्पी। अब we given है हमें, यानी एक से ज्यादा लोग हैं, तो इसके साथ क्या लगाएंगे हम? लगाएंगे आर। We are happy.
Next, it dash the car. अब यहाँ पे इट गिवन है, इट यानी किसी एक चीज की बात हो रही है, तो इसके साथ क्या लगता है सिंगुलर के साथ? Is. It is the car. This dash an apple. This कह रहा है, दिस का मतलब भी सिंगुलर होता है, एक ही चीज के बारे में बात हो रही है, इसलिए यहाँ पे भी लगेगा is. This is an apple. That dash a tree. That का क्या मतलब होता है? वो, वो यानी सिर्फ एक ही चीज, तो यहाँ पे भी क्या होगा? Is. That is a tree. Next है दोज डैश ट्रीज. दोज, अब देखिए स्टूडेंट्स, दोज का मतलब होता है ज्यादा, एक से ज्यादा के बारे में बात हो रही है, प्लूरल होता है दोज, तो यानी क्या लगेगा इधर? Are. Those are trees. I dash not at home today. I आ गया, आई के साथ क्या लगता है हमेशा? Am. I am not at home today. ठीक है, तो आइए एक और Exercise करते हैं ऐसे ही। फिर से वही क्वेश्चन है, हमें IS AM ARE में से कोई एक यूज करना है। I dash Ritu's brother. I given है, आई के साथ क्या लगता है? Am. I am Ritu's brother. Ritu dash my sister. अब रितु एक लड़की का नाम है, एक की लड़की के बारे में बात हो रही है, तो क्या लगाएंगे? Is. Ritu is my sister. We dash proud of our parents. We यानी एक से ज्यादा लोग बात अपने बारे में बात कर रहे हैं, तो क्या लगता है? Are. We are proud of our parents. You dash good at playing carrom. अब यू है, चाहे वो यू सिंगुलर को ही रेफर कर रहा हो, पर यू के साथ हमेशा हम लगाएंगे आर। ठीक है, you are good at playing carrom, I dash not. I के साथ am. I am not. Next sentence, Rahul dash my friend. Rahul क्या है? एक बॉय का नाम है, सिर्फ एक बॉय की बात हो रही है, इसलिए हम बात लगाएंगे is. Rahul is my friend. He dash my neighbour also. He यानी एक ही पर्सन के बारे में बात हो रही है, he is my neighbour also, तो दोनों ही ब्लैंक्स में इज लगेगा।
There dash no clouds in the sky. अब यहाँ देखिए, इस सेंटेंस में हमें कोई ऐसे सब्जेक्ट गिवन नहीं है जो हमें बता रहा हो, आई, वी, यू, दे, ऐसा कुछ भी गिवन नहीं है। तो ऐसे सेंटेंसेस में हम देखेंगे कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। यहाँ बात हो रही है क्लाउड्स के बारे में, जो क्लाउड्स प्लूरल हैं, ठीक है। तो उसके बेसिस पे लगेगा इधर are, there are no clouds in the sky. तो इस तरह से स्टूडेंट्स हमने देखा कि हम कैसे IS AM ARE को यूज करेंगे, ठीक है। Now let's do our next topic, ing form of doing words. Ing form of doing words describe actions that are still going on. तो हम स्टूडेंट्स अब हम कर रहे हैं ing form of doing words. वो क्या होती हैं? वो डिस्क्राइब करती हैं उन एक्शंस को जो हो रहे हैं, अभी हो रहे हैं, स्टिल गोइंग ऑन मतलब अभी प्रेजेंटली हो रहे हैं। कुछ एग्जाम्पल्स दिखाती हूँ आपको। डूइंग वर्ड है रीड, जिसका मतलब होता है पढ़ना। अगर मैं उसके साथ ing ऐड कर दूं तो डूइंग वर्ड ये बन जाता है रीडिंग, जिसका मतलब होता है पढ़ रहा है। मतलब ये काम अभी चल रहा है, पढ़ने का जो काम है वो अभी हो रहा है। लर्न, डूइंग वर्ड है लर्न, उसके साथ हम ऐड कर देंगे ing तो बन जाता है लर्निंग, यानी ये अभी हो रही है, जो ये पढ़ाई है, जो सीखना है, ये अभी हो रहा है। प्ले, उसके साथ हम लगाएंगे ing तो बन जाता है प्लेइंग। प्लेइंग का मतलब हो गया खेल रहे हैं, अभी खेलना चल रहा है। इसी तरह से wash plus ing equals to washing, यानी धोना, कपड़ों का धोना, ये काम अभी हो रहा है। तो ये होती है ing form of doing words, जो उन एक्शंस को डिस्क्राइब करते हैं जो अभी प्रेजेंटली हो रहे हैं। तो अब स्टूडेंट्स आपने देखा कि कैसे डूइंग वर्ड्स के साथ ing लगता है, पर जहां पे ये ing फॉर्म होती है वहां पे IS, AM, ARE इनमें से भी कुछ जरूर लगेगा। वो किस चीज के ऊपर डिपेंड करता है कि हमें IS, AM, ARE में से कौन सा लगाना है, वो डिपेंड करता है कि सेंटेंस में हमें क्या गिवन है। आई गिवन है, he, she, it, we, you, they, इनमें से क्या गिवन है उसके बेसिस पे हम डिसाइड करते हैं। जैसे कि आई अगर गिवन है सेंटेंस में तो आई के साथ हमेशा एम लगाएंगे हम। जब भी ing form of doing words use कर रहे हैं और आई गिवन है तो वहां लगता है एम। जैसे कि I am watching TV, मैं टीवी देख रही हूं, इसका ये मीनिंग हुआ। इसी तरह से अगर गिवन है ही, शी, या किसी पर्सन का नाम गिवन है या ऐसे बॉय गर्ल ये सब गिवन है, यानी सिंगुलर गिवन है कोई, तो उसके साथ लगता है इज। इज लगेगा इन सभी के साथ, ठीक है। जैसे कि ही इज स्विमिंग, वो स्विम कर रहा है। शी इज क्लाइंबिंग, वो क्लाइंब कर रही है। Tina is decorating, Tina decorate कर रही है। द बॉय इज प्लेइंग, लड़का खेल रहा है। तो अगर कोई सिंगुलर जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो गिवन है तो हम इज ऐसे लगाएंगे और आई के साथ हमेशा एम लगेगा। जब भी ing फॉर्म हम यूज करते हैं तो इन बातों का ध्यान रखना है हमें। अब अगर सेंटेंस में एक से ज्यादा लोगों की बात हो रही है, जैसे कि वी गिवन है, यू गिवन है, दे गिवन है, तो उनके साथ हम यूज करते हैं आर। आर यूज होता है यहाँ पे, जैसे कि वी आर वेटिंग, हम वेट कर रहे हैं। यू आर ट्रैवलिंग, तुम ट्रैवल कर रहे हो। दे आर गोइंग, वो जा रहे हैं। तो जब भी प्लूरल सब्जेक्ट गिवन होता है तो आर यूज होएगा ing form of doing words के साथ। Question is, fill in the blanks with ing form of doing words. तो यहाँ पे हमें कुछ सेंटेंसेस गिवन है, ये ब्लैंक्स हमें फिल करने हैं। कौन से वर्ड से? ये जो चार आपको ये डूइंग वर्ड्स गिवन है ing फॉर्म वाले, उनमें से यूज करने हैं। पहला है द बेबी डैश। अब यहाँ देखिए, इस पिक्चर को देखिए, यहाँ पे बेबी क्या कर रहा है? वो हंस रहा है, यानी इन चारों में से कौन सा वर्ड आएगा? लाफिंग, राइट? डूइंग वर्ड है लाफिंग। अब मैंने आपको बताया था कि जहां पे ing form of doing word आती है वहां पे इज, एम, आर में से भी कोई एक ना एक जरूर आएगा। तो बेबी, सिर्फ एक बेबी की बात हो रही है तो इधर आएगा is. The baby is laughing, right? Next है the clouds dash in the sky. ये क्लाउड्स हैं, राइट? ये क्या कर रहे हैं? ये फ्लोट कर रहे हैं, तो यहाँ पे होगा फ्लोटिंग। अब देखते हैं क्लाउड्स गिवन है हमें इधर, यानी प्लूरल, तो उसके साथ आता है are. The clouds are floating in the sky.
Next, I dash to my friend. अब ये पिक्चर को देखिए, यहाँ पे एक फ्रेंड है और एक मैं हूँ, तो हम क्या कर रहे हैं? हम बातें कर रहे हैं। I talking to my friend, और आई के साथ क्या आता है हमेशा? Am. I am talking to my friend. Last one, the ducks dash in water. ये डक्स क्या कर रही हैं? ये स्विम कर रही हैं, तो डूइंग वर्ड होगी स्विमिंग। और डक्स क्या है? वो एक से ज्यादा यानी प्लूरल हैं, तो उनके साथ लगेगा are. The ducks are swimming in water. ठीक है, तो ऐसे हमें ये गिवन होते हैं डूइंग वर्ड्स ing वाले, और उन्हें हमें अप्रोप्रिएटली यूज करना होता है और IS AM Are लगाना होता है। इसी तरह से और कुछ मैं आपको डूइंग वर्ड्स दे रही हूँ, उन्हें भी यूज करते हैं सेंटेंसेस में। इट डैश आउटसाइड, पिक्चर देखिए क्या हो रहा है इधर, बारिश, बारिश हो रही है, तो डूइंग वर्ड आएगा रेनिंग, और हम क्या लगाएंगे? It is raining outside, right? It के साथ इज। द चिल्ड्रन डैश, ये देखिए बच्चे क्या कर रहे हैं इधर, बच्चे खेल रहे हैं, यानी डूइंग वर्ड यूज होगा प्लेइंग। अब चिल्ड्रन है वो प्लूरल फॉर्म होती है, चाइल्ड की प्लूरल फॉर्म होती है चिल्ड्रन, तो इसलिए लगेगा are. The children are playing. Next we have I dash my teeth. देखिए पिक्चर को क्या कर रहे हैं, मैं ब्रश कर रहा हूं, यानी ब्रशिंग आएगा, और आई के साथ क्या आता है हमेशा? Am. I am brushing my teeth. Kiara dash to music. Kiara क्या कर रही है? ये म्यूजिक सुन रही है, यानी लिसनिंग, और कायरा एक ही कायरा है तो इसलिए उसके साथ आएगा is. Kiara is listening to music.